नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए 18 अगस्त 2022 से बनने वाले हरियाणा करंट अफेयर से संबंधित सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर जो कि आपसे आने वाले कंपटीशन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। Most important question all competition exam in Haryana. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट ने 11 वकीलों को जज की नियुक्ति के बाद जजों की संख्या कितनी हो गई है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर सी यानी सत्तावन। पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट में 11 वकीलों को जज की नियुक्ति के बाद जजों की संख्या 57 यानी सत्तावन हो गई है। और Punjab and Haryana high court के लिए पचासी स्वीकृत पद है जो कि सत्तावन हो गए हैं और मैक्सिमम आपके पचासी पद है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Punjab and Haryana high court के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका Ravi Shankar Jha. Ravi Shankar Jha Punjab and Haryana high court के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश है। और कौन से नंबर के है? तो ये पैंतीसवें नंबर के मुख्य न्यायाधीश है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंजाब व हरियाणा उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो दोस्तों एक नवंबर 1966 को पंजाब व हरियाणा हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश थे मेहर सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंजाब व हरियाणा हाई कोर्ट की चंडीगढ़ में स्थापना कब की गई थी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका 1955 में पंजाब एवं हरियाणा हाई कोर्ट की स्थापना चंडीगढ़ में की गई थी और सर्वप्रथम स्थापना 1919 में लाहौर में की गई थी, जिसके प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे सर शादीलाल, जो कि रेवाड़ी जिले के रहने वाले थे और इसका पुराना नाम लाहौर उच्च न्यायालय था। यानी 1919 में लाहौर में स्थापना की गई थी और इसका पुराना नाम था लाहौर उच्च न्यायालय। और इसके प्रमुख न्यायाधीश थे यानी प्रथम न्यायाधीश थे सर शादीलाल, जो कि रेवाड़ी के रहने वाले थे। आज़ादी के बाद यानी 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को इसकी स्थापना शिमला में की गई थी और शिमला में मुख्य न्यायाधीश थे रामलाल।
और उसके बाद 1 नवंबर 1966 को पंजाब व हरियाणा हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश मेहर सिंह को बनाया गया था। और पंजाब व हरियाणा हाईकोर्ट के लिए कुल जजों की संख्या पचासी स्वीकृत है, जो कि अब इनकी संख्या 57 यानी सत्तावन हो गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य की प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो राज्य की प्रथम मुख्य महिला न्यायाधीश है किरण आनंदपाल। किरण आनंदपाल जो कि राज्य की प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश है। दूसरे मुख्य न्यायाधीश है निर्मला यादव और तीसरी महिला मुख्य न्यायाधीश है दया चौधरी। यानी तीन महिला मुख्य न्यायाधीश है बनी है अब तक। पहली है किरण आनंदपाल, दूसरी निर्मल यादव और तीसरी है दया चौधरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा निदेशालय ने प्रदेश के 105 सरकारी स्कूलों को कितने किलोमीटर के दायरे में आने वाले स्कूलों को दूसरे स्कूलों के साथ मर्ज करने का निर्णय लिया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी तीन किलोमीटर के दायरे में आने वाले 105 सरकारी स्कूलों को मर्ज करने का निर्णय लिया है। और यह निर्णय क्यों लिया गया है? क्योंकि इन सरकारी स्कूलों में बच्चों की संख्या कम होने के कारण यह निर्णय लिया गया है। यानी मिडिल स्कूल में जहां पर बच्चों की संख्या 20 से कम है उन्हें मर्ज किया जाएगा और हाई स्कूल में 25 से कम संख्या वाले स्कूलों को दूसरे स्कूलों के साथ मर्ज कर दिया जाएगा। यानी तीन किलोमीटर के दायरे में हाई स्कूल और मिडिल स्कूल या जहां पर विद्यार्थियों की संख्या 20 और 25 से कम है तो इन स्कूलों को एक दूसरे स्कूल में मर्ज कर दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका 31 जनवरी उन्नीस सौ उनहत्तर को चंडीगढ़ में हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड की स्थापना की गई, लेकिन भिवानी जिले में इसे 1981 में स्थानांतरित किया गया था और इसके प्रथम सचिव थे विश्वनाथ जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड के द्वारा प्रथम बार दसवीं की परीक्षा का आयोजन कब किया गया? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका 1970 में प्रथम बार दसवीं बोर्ड की परीक्षा ली गई थी और आठवीं परीक्षा ली गई थी बोर्ड की आपकी 1976 में और प्लस टू की परीक्षा ली गई थी प्रथम बार उन्नीस सौ सतासी में। यानी दसवीं की परीक्षा आपकी 1970, आठवीं की परीक्षा 1976 और बारहवीं की परीक्षा उन्नीस सौ सतासी में ली गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड की मुख्य पत्रिका का नाम क्या है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका सांध्य दैनिक हरियाणा की आवाज़, जो कि हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड की मुख्य पत्रिका है, सांध्य दैनिक हरियाणा की आवाज़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के किन जिलों में दो दो केंद्रीय विद्यालय हैं? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा यानी हरियाणा के तीन ऐसे जिले हैं जहां पर दो दो केंद्रीय विद्यालय हैं और ये तीन जिले पानीपत, रेवाड़ी और पंचकूला शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के द्वारा आर एच चौदह सौ पच्चीस और आर एच सत्रह सौ छः किस्में विकसित की गई है, तो ये किस्में कौन सी है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी ये किस्में है आपकी सरसों की। हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के द्वारा आर एच चौदह सौ पच्चीस और सत्रह सौ छः की किस्में विकसित की गई है और ये किस्में सरसों की है, यानी ऑप्शन नंबर आपका सी रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के वर्तमान कुलपति कौन है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका बी आर कंबोज, जो कि हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के वर्तमान कुलपति हैं और हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी आपकी हिसार जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिसार जिले को किस उपनाम से जाना जाता है? तो दोस्तों हिसार जिले को मैग्नेट सिटी, स्टील सिटी और इस्पात नगरी के उपनाम से जाना जाता है और हिसार जिले की स्थापना एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रदेश का सौर ऊर्जा से संचालित होने वाला प्रथम हवाई अड्डा कौन सा है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका महाराजा अग्रसेन हवाई अड्डा, जो कि सौर ऊर्जा से संचालित होने वाला प्रदेश का प्रथम हवाई अड्डा है और ये आपका हिसार जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य का सर्वाधिक खंडों की संख्या वाला जिला कौन सा है? तो दोस्तों सर्वाधिक खंडों की संख्या वाला जिला भी हिसार जिला है और इसमें खंडों की संख्या दस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के किस जिले में स्थित मारुति सुजुकी के प्लांट का शिलान्यास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा 28 अगस्त को किया जाएगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी सोनीपत जिले के खरखोदा नामक स्थान पर मारुति सुजुकी के प्लांट का शिलान्यास प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा 28 अगस्त को किया जाएगा और यह प्लांट आपका लगभग 900 एकड़ में मारुति सुजुकी के द्वारा बनाया गया है और 100 एकड़ में मोटरसाइकिलों का प्लांट भी लगाया गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, रवि दहिया नवीन कुमार के द्वारा कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में कौन से पदक जीते गए हैं? तो दोस्तों इन दोनों के द्वारा गोल्ड मेडल जीता गया है। रवि दहिया के द्वारा 57 किलोग्राम कैटेगरी में और नवीन कुमार के द्वारा 74 किलोग्राम कैटेगरी में गोल्ड मेडल जीते गए हैं और इन दोनों का संबंध हरियाणा के सोनीपत जिले से है। और सोनीपत जिले की स्थापना आपकी उन्नीस सौ बहत्तर में की गई थी और सोनीपत जिले को सोने का शहर और एजुकेशन सिटी के उपनाम से भी जाना जाता है। और कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 का आयोजन इंग्लैंड के बर्मिंघम में किया गया और ये आपके बाईसवें नंबर के कॉमनवेल्थ गेम थे और भारत ने इस कॉमनवेल्थ गेम में इकसठ पदक जीते हैं और इन इकसठ पदकों में से 22 स्वर्ण पदक, 16 कांस्य पदक, 16 सिल्वर पदक और 23 कांस्य पदक जीते हैं और भारत इस प्रतियोगिता में चौथे स्थान पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खिज्जर खां का मकबरा हरियाणा के किस जिले में स्थित है? तो दोस्तों यह भी आपका सोनीपत जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा का एकमात्र परमवीर चक्र विजेता कौन है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका होशियार सिंह, यानी मेजर होशियार सिंह, जो कि गांव सिसाना के रहने वाले हैं, जो कि हरियाणा के एकमात्र परमवीर चक्र विजेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ककरोई सूक्ष्म जल विद्युत परियोजना कितने मेगावाट की है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका 300 मेगावाट की और ये भी आपकी सोनीपत जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा प्रदेश के द्वारा एनडीए सुपर 100 कार्यक्रम के तहत कितने प्रतिशत सीटों पर लड़कियों के लिए आरक्षित करने का निर्णय लिया है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी 25% सीटें अब लड़कियों के लिए आरक्षित की जाएगी। यानी सुपर हंड्रेड कार्यक्रम के तहत अब लड़कों के लिए तो पचहत्तर सीटें और लड़कियों के लिए 25 सीटें आरक्षित कर दी गई है। और एनडीए सुपर हंड्रेड की कार्यक्रम में दसवीं और बारहवीं की लड़कों और लड़कियों के लिए यह परीक्षा आयोजित की जाती है। इसमें दसवीं और बारहवीं में अस्सी प्रतिशत अंक लाने जरूरी है, तभी इस परीक्षा में यानी सुपर हंड्रेड कार्यक्रम के तहत जुड़ सकते हैं।
सुपर हंड्रेड योजना क्या है? हरियाणा सरकार ने मेधावी छात्रों के लिए सुपर हंड्रेड योजना शुरू की है। इस योजना के तहत दसवीं कक्षा में 80 प्रतिशत से अधिक अंक हासिल करने वाले सभी सरकारी स्कूल छात्रों को बोर्डिंग सुविधा के साथ साथ जेई एनईईटी की मुफ्त कोचिंग दी जाएगी। मेडिकल और इंजीनियरिंग प्रतियोगिता प्रवेश परीक्षाओं के लिए यह प्रशिक्षण पाठ्यक्रम दो साल का होता है, जो कि बिल्कुल मुफ्त है। तो इस योजना में प्रवेश पाने के लिए सरकार उम्मीदवारों के लिए प्रवेश परीक्षा आयोजित करती है और प्रवेश परीक्षा के लिए मुफ्त विशेषज्ञ कोचिंग प्रदान की जाती है। स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर हरियाणा पुलिस के कितने अधिकारियों और जवानों को विशिष्ट सेवाओं के लिए राष्ट्रपति पुलिस पदक एवं सराहनीय सेवाओं के लिए पदक से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों, यह क्वेश्चन आप सभी के लिए है कि यह कितने पुलिस अधिकारियों को पदक से सम्मानित किया गया है। हमारे पास फोर ऑप्शन है, दस को, तेरह, पंद्रह या बीस अधिकारियों को। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि कल की वीडियो में पूछा गया था कि आज़ादी के अमृत महोत्सव पर प्रदेश में स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर राज्यपाल के द्वारा निम्नलिखित में से किस स्थान पर ध्वजारोहण किया गया है। तो दोस्तों, इसका राइट आंसर था आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी अंबाला जिले में राज्यपाल के द्वारा ध्वजारोहण किया गया है और मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के द्वारा समालखा, जो कि आपका पानीपत जिले में पड़ता है, यहाँ पर स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर ध्वजारोहण किया गया है। तो फिलहाल के लिए दोस्तों, आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए Mazid science को। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।